सभी बच्चों को मेरा स्नेहिल अभिवादन। प्यारे बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग बिहारी लाल का जो भक्ति का दोहा है, पाँच, छः, सात और आठ, इन चार दोहों का अध्ययन करेंगे। तो आइए दोहा संख्या पाँच देखा जाए। या अनुरागी चित्त की गति समुझे नहीं कोई, या अनुरागी चित्त की गति समुझे नहीं कोई। ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग, त्यों त्यों उज्जल होय बिहारी, त्यों त्यों उज्जल होय। आइए इसका अर्थ समझते हैं। बिहारी लाल जी कहते हैं, या अनुरागी चित्त की, अनुरागी मन होता है प्रेम, चित्त मन होता है हृदय, गति समुझे नहीं कोई, मतलब कि जिसके चित्त में, जिसके हृदय में ईश्वर का अनुराग उत्पन्न हो जाता है, ईश्वर अर्थात श्री कृष्ण को संबोधित करते हुए कहते हैं, जिसके हृदय में श्री कृष्ण का प्रेम उत्पन्न हो जाता है, उसके हृदय की गति को या उस व्यक्ति की गति को कोई समझ नहीं सकता है। क्योंकि ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग, क्योंकि वह व्यक्ति जिस जैसे जैसे श्री कृष्ण के रंग में, श्री कृष्ण के प्रेम में डूबता चला जाता है, त्यों त्यों उज्जवल होय, उसी तरह से वह और उजला होता चला जाता है। माने जिस तरह से वह काले रंग में जैसे जैसे डूबता, काला, श्याम माने काला भी होता है और श्याम माने श्री कृष्ण का रंग भी होता है, मतलब सांवला रंग, ठीक है, या श्री कृष्ण को संबोधित। तो वो कह रहे हैं कि वह जैसे जैसे, इसका दो अर्थ होगा बेटा, इसको समझिए, इस लाइन में दो अर्थ होगा, इसीलिए बिहारी के दोहे को गागर में सागर कहा गया है। तो इस नीचे के लाइन को मैं बार बार समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, आप समझने का प्रयास करिएगा कि जिसके हृदय में ईश्वर का प्रेम यानी श्री कृष्ण का प्रेम उत्पन्न हो जाता है, उसकी गति को कोई नहीं समझ सकता है, क्योंकि जैसे जैसे वह श्याम के रंग में डूबता है, जैसे जैसे वह श्री कृष्ण के प्रेम में डूबता है, वैसे वैसे उसका हृदय पवित्र और उज्जवल हो जाता है, पवित्र, उज्जवल और निर्मल हो जाता है।
इसका एक अर्थ यह होगा और इसका दूसरा अर्थ हो जाएगा, वह जैसे जैसे काले रंग में डूबता है, श्याम मन होता है काला, जैसे जैसे काले रंग में डूबता है वैसे वैसे वह उज्जवल यानी सफ़ेद होता चला जाता है। तो यहाँ एक अलंकार होता है विरोधाभास अलंकार। तो इस पंक्ति में विरोधाभास अलंकार दृष्टिगोचर हो रहा है। तो इसका दो अर्थ होगा कि जैसे जैसे वह काले रंग में डूबता है वैसे वैसे सफ़ेद होता चला जाता है। और इसका एक अर्थ होगा कि जैसे जैसे वह श्री कृष्ण के प्रेम में डूबता चला जाता है वैसे वैसे उसका हृदय पवित्र, उज्जवल और निर्मल होता चला जाता है। आशा है कि यह आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसको मैं बार बार इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि बिहारी का जो ये दोहा है परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट भी है, बहुत महत्वपूर्ण है। और इसका जब तक दोनों पंक्तियों का मतलब दो दो अर्थों को नहीं लिखेंगे, अगर एक पंक्ति में दो दो अर्थ है उसको जब तक पूरा पूरा नहीं लिखेंगे तब तक आपको उतना बेहतर नंबर नहीं मिलता है। इसलिए भले वीडियो थोड़ा सा लंबा हो लेकिन आप इसको बढ़िया से समझने का प्रयास करेंगे। मेरा उद्देश्य है आपको बेहतर से बेहतर जानकारी देना और परीक्षा में बेहतर से बेहतर नंबर दिलवाना, यह मेरा उद्देश्य है। इसका जो काव्यगत सौंदर्य है पहले की तरह से हो जाएगा, बस अलंकार इसका जो बदलेगा कि ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों तो उज्जवल हो में विरोधाभास अलंकार है। ठीक है, आगे देखिए छठवां। तो लगुया मन सदन में हरि आवे किमी बाट, तो लगुया मन सदन में हरि आवे किमी बाट, बिकट जटे जो लघु निपट खुटेन कपट कपाट बिहारी, खुटेन कपट कपाट। इसमें बिहारी जी वर्णन करते हुए कहते हैं कि अगर हमारा हृदय अगर कपट रूपी कपाट से, माने कपट रूपी अगर किवाड़ से बंद हो तो ईश्वर हमारे हृदय में किस रास्ते से प्रवेश कर सकते हैं। तो कहते हैं कि तौलगुया मन सदन मैं हरि आवे की बाट। हरि यानी ईश्वर, मन सदन का मतलब मन रूपी भवन, सदन मन तो भवन या घर होता है। मन रूपी भवन में हरि ईश्वर आवे किमी बाट, मन किस रास्ते से आएंगे। अर्थात कि कहते कि हे मनुष्यों, अगर तुम्हारा हृदय कपट रूपी किवाड़ से बंद है तो बताओ कि ईश्वर तुम्हारे हृदय में किस रास्ते से आएंगे।
आगे कहते हैं, विकट जटे जो लघु निपट खुटे न कपट कपाट। करें जब तक तुम अपने हृदय के दरवाजे को कपट रूपी कपाट से भली प्रकार से जटे हुए हो, बंद किए हुए हो, जब तक तुम अपने अपने हृदय के दरवाजे को कपट रूपी कपाट से बंद किए हुए हो, तब तक तुम्हारे हृदय में ईश्वर का वास नहीं हो सकता है, क्योंकि किस दरवाजे से वह ईश्वर तुम्हारे हृदय में प्रवेश करेंगे यह तुम समझ सकते हो। इसलिए अगर तुम्हारे हृदय में ईश्वर का वास होना है तो अपने हृदय से, अपने मन से कपट रूपी कपाट को खोलना पड़ेगा। यानी अपने मन से कपट को जैसे तुम दूर करोगे, तुम्हारे हृदय में ईश्वर का वास हो जाएगा। ठीक, इसका काव्यगत सौंदर्य उसी तरह से हो जाएगा। इसमें जो अलंकार है, दो अलंकार इसमें दिख रहा है, मन सदन, मन सदन और कपट कपाट, इसमें रूपक अलंकार है। और विकट जटे जो लघु निपट में बार बार ट का खूटे तक बार बार ट का ये आ रहा है वर्ण, यानी पुनरावृत्ति हो रही है, तो आप समझ सकते हैं इसमें अनुप्रास अलंकार दिखाई दे रहा है। तो इसमें दो अलंकार आप ऐड कर सकते हैं। अब बाकी और ऊपर का जो शेष चीज़ें हैं वही उसी तरह से रहेंगी। आगे छठवां, सात, सातवां, आठवां, सातवां देखिए। जगतु जनायो जिहि सकलु सो हरि जान्यो नाही। जगतु जनायो जिहि सकलु सो हरि जान्यो नाही। ज्यों आँखिन सबु देखिए आँखिन देखी जाहि बिहारी, आँखिन देखी जाहि। अर्थ देखिए, जगत जनायो जिह सकल, सकल मन होता संपूर्ण, जनायो मने बनाना या उत्पन्न होना, जगत माने संसार, सो हरि उस हरि को जान्यो नाही नहीं जान पाता है। मने इसका अर्थ होगा जो ईश्वर इस संपूर्ण संसार को बनाया है, इस संपूर्ण संसार को उत्पन्न किया है, उस ईश्वर को यह संसार उसी भांति नहीं देख सकता है जिस तरह ज्यों आँखिन सब देखिए, जिस तरह से आँखों से सब कुछ दिखाई देता है, लेकिन आँख न देखी जाए, लेकिन आँख अपने आप को, आँख स्वयं को नहीं देख पाती है। ठीक है, फिर से इसको देखिए कि जिस ईश्वर ने संपूर्ण संसार को बनाया है, उस ईश्वर को उसी भांति यह संसार नहीं देख सकता है जिस तरह से आँखें सब कुछ देख सकती हैं। आँखों सब कुछ देखा जा सकता है, लेकिन आँखें स्वयं को नहीं देख पाती हैं। ठीक है, ये इसका अर्थ हो जाएगा, इसका व्याख्या हो जाएगा। अब इसमें भी काव्यगत सौंदर्य उसी तरह से रहेगा। अगर अलंकार की बात है तो इसमें जगत जनायो जिह सकल सो हरि जान्यो ना, इसमें ज वर्ण का उच्चारण प्रयोग बार बार हुआ है, इसलिए जो है कि यहाँ अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। उसके बाद इसमें दृष्टांत अलंकार भी दिखाई दे रहा है, क्योंकि आँखों का उदाहरण दे करके ईश्वर के महत्व के बारे में बताया गया है। तो यहाँ जो है इस तरह से दृष्टांत अलंकार का भी प्रयोग किया गया है। तो आप लिख सकते हैं अनुप्रास और दृष्टांत अलंकार का प्रयोग किया गया है। आगे, जपमाला छापा तिलक सरे न एको काम, जपमाला छापा तिलक सरे न एको काम, मन काचे नाचे वृथा साचे राचे राम बिहारी, साचे राचे राम। इसमें बिहारी जी पाखंडियों का विरोध करते हुए कहते हैं कि पाखंड करने से तुम्हारे मन में ईश्वर का वास नहीं हो सकता है। कहते हैं जप माला छापा तिलक सरे न एको काम। कह रहे हैं कि हे मनुष्यों, जप करने से, माला जपने से, बड़ा सा तिलक का छापा देने से, बहुत बड़ा तिलक लगाने से सरे न एको काम, वह एक भी काम नहीं करेगा, वह किसी प्रकार का काम नहीं करेगा, किसी प्रकार से कार्य की सिद्धि नहीं हो सकती है। मन कांचे नाचे वृथा, अगर तुम्हारा मन कच्चा है, अगर तुम्हारा मन दुर्बल है तो नाचे वृथा, इस संसार में व्यर्थ ही भटकेगा, व्यर्थ ही नाचेगा, अर्थात व्यर्थ ही भटकेगा, क्योंकि ईश्वर का वास सांचे राचे राम, राम मने राम, श्री राम अर्थात ईश्वर, ईश्वर का वास तो सच्चे मन में होता है, माने जिसका मन सच्चा होता है ईश्वर का वास उसी मन में होता है, उसी के मन में ईश्वर का वास होता है। तो इसको फिर से देखिए, बिहारी जी कहते हैं कि हे मनुष्यों, जाप करने से, माला जपने से, बड़ा सा तिलक लगाने से किसी भी प्रकार के कार्य की सिद्धि नहीं हो सकती है। अगर तुम्हारा मन दुर्बल है, कच्चा है, तो इस संसार में व्यर्थ ही भटकेगा, तुम्हारे मन में ईश्वर का वास कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि ईश्वर तो सच्चे और निर्मल तथा पवित्र मन में ही निवास करते हैं।
तो इस तरह से इसका ये व्याख्या हो जा रहा है। इसके बाद जो काव्यगत सौंदर्य है उसी तरह से रहेगा। अब इसमें अलंकार की बात है तो इसमें अनुप्रास अलंकार है। मन कांचे नाचे वृथा सांचे राचे राम में बार बार देख रहे हैं कि चौवर्ण की आवृत्ति हो रही है, इसलिए यहाँ जो है कि आपका अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। शेष उसी तरह से हो जाएगा आपका जो जैसे भाषा, छंद, शैली, रस, गुण, शब्द शक्ति, वही पहले वाला हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से यह बिहारी का जो भक्ति का दोहा कंप्लीट होता है। अब इसके बाद हम लोग अगले वीडियो में ये नीति के दोहे के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, आप लोग वीडियो को बहुत ध्यान से सुन रहे हैं और मेरा उद्देश्य भी है कि आपको बेहतर से बेहतर मैं इसका व्याख्या समझाऊं। फिर भी अगर कोई दिक्कत आ रहा हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर कोई सुझाव हो तो आपका सुझाव आमंत्रित है। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब न किए हो तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें ताकि उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।